मित्रों जिन इस्टुडेंट के फारम में लोगिन करने पे या फिर कहें फाइनल रसीद निकालने में ये प्रोलम आती है दिस मुवाइल लंबर आल लेडी यूजट तो दोस्तों ये क्यों रहाता है इसके में दो रीजन होते हैं दो कार्ण होते हैं जिससे की रहाता है और दोनों जो कार्ड हैं उनके हम दोनों के फारम लोगाए हुए हैं और दोनों कार्ण आपको हम बता देंगे अगर यह पूरा वीडियो आप देखते हैं तो 100% आपकी जो दिस मुवाइल लंबर आल लेडी यूजट की जो प्रोब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी दोस्तों य पहली बार में आपने आणलाइन किया और वो फारम जो है सच्चस्पूली सभी से आपने आपने अनलाइन नहीं कर पाया उसमें कोई गलती रह गई और फाजनल लाग कर दिया लकरने के बाद अगर आप दुबारा ऑनलाइन करने जाते हैं तब आपके में यह प्रोलम आ ज करना पड़ेगा इसका क्या सुलूशन है तो इस कंडिशन में भी यह रहाता है तो दोस्तों यही दो कार्ड है में जो यह रहाने के तो इनके दोनों के सुलूशन हम आपको बता देंगे आपको मुवाइल नंबर भी चेंज नहीं करना होगा आधार जाकर आधार सेंटर पर आपका काम हो जाएगा क्योंकि मैंने जो है लाइब सुलूशन दोनों के लएव हैं दोनों के लाइफ फारम लाइव है अगर आप पुरा वीडियो देखते हैं तो आपका सबसे पहले नंबर पे हम क्या करेंगे जिनका मैंने गलत फार्म किया है या फिर जिसमें कोई गलती रह गई थी और वो फार्म लोग कर दिया था फार्म निकाल ली थी और दुबारा फार्म जो आल लाइन करने गए तो मुवाइल नमबर आल लेडी यूज बता रहा है तो इनका जो है मैंने किस तरीके से सोलिशन निकाली है और दोनों फार्म आप देख लीजिएगा वहां पर जो है रिश्ट्रेशन नमर पितागी जी का नाम और नाम जो हम लाश्ट के अंका है वह हम दे देंगे तो यहां पर सबस्पहले हम इनका जो पूरी डिटेल है रिश्ट्रेशन नमर मुवाइल नमर और सबस्क्ते हैं कि पिटाजी का नाम सभी का पढ़ लीजिए यहां पर जो है जैसे ही फाइनल रसी निकालेंगे तो हमारी फाइनल रसी जो है वह आ जाएगी तो इस तरीके से इनका जो फार्म में पहली बार में रिश्ट्रेशन किया था फाइनल लोग कर दिया था तो इनक उद्सकूटा और धेकिस निज्का स्रोशन काला आ और दुसरा जो कार्ण है उसका किस त्रीके स्रेंट निकाला और तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हम इनका जो जिसमें फारं में इर्रीउर अरा था तो वो लोगन करने तो यह हम ord दिका देते वो वारम में और इस स्मिट करेंगे जैसे ही करते हैं इनके फार में लोगिन होने के बाद यहां पर आप नावा पिंदसक नवपयों में पर पीनगा है तो तो उसका सुलिशन में निकाला पहले आपको इमने रिश्रीन दिखा दी है कि उसका किस तरी सुलिशन निकाला आप यहां पर जैसे ही इनका दुबारा मैंने किया तो सम्मिट किया तो इरियर बता रहा है तो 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 दोस्तों यह प्रोब्लम मंबर एक थी अब जो दूसरी प पहले आपको दिखा देते हैं जो उनकी में फारेशन निकाली है और उनके आधार में एक ही नमबर लगा हुआ है तो इनका जो है किस तरिके से सुल्यूसन निकाला आए वह आपको दिखा देंगे तो यहां पर अबदैच सकते हैं कि मैंने एक फारम जो है बो लोगिन कर ल तो यहां पर जैसे मैंने इस वीडियो में आपको दिया था तो आप देखेंगे कि यहां पर जो है जैसे मेंने की फाइनल प्रेंट निकाली तो निकलाई है तो यहां पर जैसी अकांचा की निकालते हैं इंदू की निकलाई है तो इनका हम दोनों का स्लूशन आपको बता दे क्या होता है जब भी आप ऑनलाइन करें तो एक चीज का ध्यान रखें कि अगर आपने किसी का फार पन्दिशन हो जाएगा नमबर दो कंडिशन में आपको क्या करना है कि जब आप एक ही घर के डो बच्चे complete अनके मोबैम नमबर जो लिंक है और तब तो आपको क्या करना है उन में भी आपको रिजिस्ट्रेशन करते टाइम किसी दूसरे परसन का यूज कर ले और आधार की सिर्फ आधार की OTP आपको ले ले नहीं है एक फारम आप कर सकते हैं पहला फारम कोई सा उसी आधार नमबर से कर दीजिए जब आप दूसरा फारम करन के आख लिए फारम यहांता करें तो आप कभन करके करें सकते हैं कि मेरा फारम नहीं वह रहा है